राश्पती जी के अभिभाशन पर धन्यवाद देने के लिए खड़ा हूं समसत के इस नए भवन में जबादनिय राश्पती जी हम सब को सम्भोधित करने के लिए आई और जिस ग्यवरव और सम्मान के साथ सइंगोल पूरे प्रोसेशन का नेटरूप प्रोसेशन का नेटरूप प्रोसेशन के लिए और हम सब उसके पीशे पीचे चल रहे थे नए सदन में ये नई परंपरा भारत के आजहादी के उस पवित्र पल का पतिविम जब साक्षी बनता है तो लोगतंत्र की गरीमा कई गुना उपर चली जाते हैं ये पचतर्वा गणतंत्र दिवस इसके बाद संसत्त का नया भवन सेंगौल की अगुआई ये सारा द्रश्च अपने आप में बहुत ही प्रभावी था मैं जब वहां से पुरे कारकम को मैं भागे जारी कर रहा था यहां से तो उतना हमें भव्रता नजर नहीं आती है लेकिन वहां सब मैंने देखा कि वाकई नए सदन में इस गरिमा वरन उपर वस्थेती में राश्पति उपराश्पति जिवरा हम सब के मन को प्रभावीत करने वाला विद्रश्य हमेशा हमेशा यहाद आखा जिन मानिय करीब 60 से ज्यादा मानिय सदेशों ने राश्पति जी के आभार पस्ताव पर अपने विचार रखे हैं मैं विनम्रत रखे साथ अपने विचार व्यक्त करने वाले सभी अपने मानिय सांसद गण का आभार व्यक्त करता हूँ मैं विशेश रुप से विपक्ष ने जो संकल पर लिया है उसकी सराहना करता हूँ उनके भाषण के एक-एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है कि नोंने लंबे अर्शे तक वहां रहने का संकल करने दिया आप कई दसक तक जैसे यहां बैठे थे वैसे ही कई दसक तक वहां बैठने का आपका संकल कर और जनता जनारदन को इश्वर का रूप होती है और आप लोग जिस प्रकार से इन दिनों मेहनत कर रहे हैं मैं पक्का मानता हूं कि इश्वर रूपी जनता जनारदन आपको जरूर आश्रवात देगे और आप आप जिस उचाई पे हैं उससे भी अधिक उन्चाई पर जरूर पहुंचेंगे और अगले चुनाओं में दर्शक जिसा में दिखेंगे इस बार आपने आपका कॉंट्रेक्ट उनको दे दिया है क्या आपने इनी चीजों को पुचाया है आपने से बहुत लोग चुनाओं में लड़ने का होश्रक जिसा में देख रहा हूं आपने अपने लोग चुनाओं और आपने लोग अब लोग लोग शाबाय के बजाए राच्षाबाय में जाना चाहते हैं तो श्रक जिसा में देख रहा हूं स्थित्यों का आकरण करके वो अपना अपना रास्ता ढून रहे हैं अधन यद्धक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से तथ्षों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज हैं जो देश के सामने राच्पती जीने प्रस्तावेज और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश की स्पीड से प्रगद्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तावर हो रहा है उसका लेखा जो खाओ आदर्य रास्तपती जी ने प्रस्तुत किया है आदर्य रास्तपती जी ने भारत के उजवल भविश्य को धान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सब का धान केंद्रित किया है और उनका सही सही आकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्सित होंगे जितने जादा समरुद होंगे हमारा देश उतना ही समरुद होगा उतना ही तेजी से समरुद होगा और उन्होंने इन चार स्तंभों का उलेक करते हुए देश की नारी शक्ति, देश की युवाशक्ति, देश के हमारे गरीब भाइब हैं। और देश के हमारे किशान हमारे मचवारे हमारे पशुपाला को उनकी चर्चा की है इनके ससक्तिकन के माध्यम से राश्ट के विक्सित भारत के लक्षो प्राप्त करने के जो राह है उसका सपस्ट दिशा निरदेश अच्छा होता है हो सकता है आपके हाँ फिशनमेन माइनोरिटी के नहों हो सकता है आपके हाँ पशुपालग माइनोरिटी के नहों हो सकता है किसान आपके हां माइनोरिटी के नहों हो सकता है महलाए आपके हां माइनोरिटी में नहों हो सकता है कि आपके हां युवा में माइन देश की सभी नारी नहीं होती है कब तक ठुकुर में सोचते रहोगे कब तक समाज को पाटते रहोगे सब सिमा करो सिमा करो बहुत तोड़ा देश को आदन्य अदग जी अच्छा होता कि जाते जाते तो कम से कम इस चर्चा के धर्मयान कुछ सकारात्मक बाते होती है कुछ सकारात्मक सुझाव आते लेकिन हर बार की तरह आप सब साथियों ने देश को बहुत निराश किया क्योंकि आपकी सोच की मर्यादा देश समझता रहा उसको बार बार दर्द होता कि ये दशा है इनकी कि सोचरी की मर्यादा एकनी है अधने देख जी नेता तो बदल गए लेकिन टेप रिकरडर वही बज़ रही है वही बातें कोई नई बात आती नहीं और पुरानी ढपली और पुराना राग वही चलता रहता है आपका कि चुनाव का वरस्ता थोड़ी महनत करते कुछ नया निकाल करके लाते जनता को जरा संदेज देपाते उसमें भी फेल गए आप चलिए यह भी मैं सिखाता हूं अधने अधिक जी आज विपक्ष की जो हाल अफ होगी ना इसकी सबसे दोसी कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला और दस साल कम नहीं होते हैं लेकिन दस साल में उस दाहित्व को निभाने में भी वे पूरी तरह विफल गए और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है उनको भी उभरने नहीं दिया क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं इसलिए हर बार ये करते रहें कि और पी विपक्ष जो तेज़स भी लोग है उनको दबा दिया जाए हाउस में कई यंग हमारे मानने सामसत गण है उत्सा भी उमंग भी है लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं उस चिंता में इस यंग जन्दरेशन को मोका न मिले हाउस को ही चलने नहीं दिये गए अन्य एक प्रकार से इतना बड़ा नुक्सान कर दिया है खुद का भी विपक्ष का भी संसद का भी और देश का भी और इसलिए और मैं हमेशा चाहता हूं कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपक्ष की बहुत जरूरत है देश ने जितना परिवारबाद का खामियाजा उठाया है और उसका खामियाजा खुद कॉंग्रेस ने भी उठाया है अब अधिर बाबु की हाला जम देख रहे हैं वनना यह समय था संसद में रहने का लेकिन परिवारबाद की सेवा तो कड़ी पड़ती है आदेनियात जी अब हालत देखिए हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिप्ट हो गए और गुलाब नभी जी तो पाटी से ही सिप्ट कर गए यह सब परिवारबाद के भेंट चड़ गए एक ही प्रोडक्त बार बार लॉंच करने की चक्कर में कॉंग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आगए और यह दुकान हम नहीं कह रहे हैं आप लोग कहते हैं दुकान फोली है सब जगाए पर बोलते हैं दुकान को ताला लगने की बात आगए यहां हमारे दादा आपनी आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैठ बैठे कॉमेंट कर रहे हैं परिवार बात की मैं जरा समझा देता हूं आपको ना जग महोद है मैं जरा समय ले रहा हूं आच हम किस परिवार बात की चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बल्गूते पर जन समर्थन से एक से अधीक अनेक लोग अगर राजनीतिक शेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवार बात नहीं कहा है हम परिवार बात की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्राथ्मिक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोग ही करते हैं वो परिवार बाद है ना राजनाजी की कोई पुलिटिकल पार्टी है ना अमिशाह की कोई पुलिटिकल पार्टी है और इसलिए जहां एक परिवार तो पार्टियां लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित नहीं है लोग तंत्र में पार्टी अनेक एक परिवार के दस लोग राजनीती मा है कुछ बुरा नहीं है हम तो चाहते हैं नव जवान लोग आएं हम भी चाहते हैं एए इसकी चर्चा करिए हमारे साथ आपके साथ मेरा विशे नहीं है देश के लोकतंत्र के लिए परिवार वादी राजनीती परिवारिक पार्टियों की राजनीती यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं, उसको तो मैं स्वागत करूंगा, दस लोग प्रगदी करें, मैं स्वागत करूंगा, देश में जितनी नई पीड़ी अच्छे लोग आएं, स्वागत ही होगे, सवाल ये है, कि परिवार ही पार्टिया चलाती है, पक्ता है, कि ये अध्यक्ष नहीं होगा तो उसका बेटा होगा, ये नहीं होगा तो उसका बेटा होगा, ये लोग तंतर का खत्रा है, और इसलिए अच्छा हुआ दादा, तैंक्यो, ये विशे कभी बोलता नहीं था, अधिन अध्यक जी कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोड़ों परिवार के आकांग्शाएं और उपलब्दियां वो देख पाही नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तयारी नहीं है और कॉंग्रेस में एक कैंसिल कल्चर डेवलप हुआ है कुछ भी है कैंसिल कुछ भी है कैंसिल यह ऐसे कैंसिल कल्चर में कॉंग्रेस फ़स गई है अगर हम कहते हैं मेक इंडिया तो कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं आतमंदिर भार भारत कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं वोकल फॉर लोकल, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल, हम कहते हैं बंदे भाराट्रेल, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल, हम कहते हैं संसाज की नहीं हमारा, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल, यहने बहरान हुई है कोई मोधी की अप्लब दिया, नहीं है देश की अप्लब दिया होगे और उसके कारण देश की सफलता हैं देश के अचिवेंट उसको भी कैंसिल करके आप बैठ गए हो अधेन अधिक जी राश्पती जी ने विक्सिद भारत के रोड मैप पर चर्चा करते हुए आर्थिक पहलों पर विस्तार से चर्चा की अर्थववस्ता की मुल्भूद जो अधार है उसकर की बारीकी से चर्चा की और भारत की मजबूत अर्थववस्ता को आज पुरी दुनिया सरा रही है पूरी दुनिया उससे प्रभावीत है और जब विश्व संकर से गुजर रहा है तब तो उनको और ज्यादा अच्छा लगता है G20 समीट के इंतर सारे देश ने देखा है कि पूरा विश्व भरत के लिए क्या सोता है क्या कहता है और इन सारे दस साल के कारकाल के अनुभव के अधार पर आज की मजबूत अर्थिववस्ता को देखते विए जिस तेज गती से भारत विकास कर रहा है उसकी बारिक्यों को जानते हुए मैं विश्वात से कहता हूँ और इसलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे टम्ब है आरग दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक दापन देगा और यह मोदी की गारंटी है कर फयों कर दो बड़करा को है कर लूज कर दो जानते है कर स झाल्य के रष़स्ट्विस जाल Lessons लोगं कि ए है